Hi everyone, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं aristotle की philosophy which is under unit 1 of Western political philosophy. Plato को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो please go and check that. Now without wasting much of your time let's start the topic. सबसे पहले बात कर लेते हैं कि aristotle थे कौन। ये एथेंस से नहीं थे जहां से प्लेटो थे, लेकिन इनका काफी ज्यादा समय जिंदगी का एथेंस में ही बीता है। इनका जन्म हुआ था 384 BC में in the city of Thracia. इनके फादर एक फिजिशियन थे टू किंग ऑफ मैसेडोन। तो 366 BC के अंदर ये एथेंस के अंदर आए और इन्होंने प्लेटो की एकेडमी को ज्वाइन किया। तो हमने प्लेटो में पढ़ा था कि भाई प्लेटो ने एक जो इंस्टीट्यूट था वो खोला था, उसका नाम था एकेडमी। aristotle को प्लेटो का सबसे अच्छा स्टूडेंट और सबसे ग्रेटेस्ट क्रिटिक माना जाता है। इन्होंने काफ़ी अच्छी तरीके से प्रेजेंट करा अपने वर्क्स को भी और ये भी बताया कि किस तरीके से जो प्लेटो के वर्क्स हैं वो सिर्फ दिमागी बातों में ठीक हैं, वो आइडियल स्टेट की बात करते हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, but when we talk about the practicality of that thing कि भैया प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होने वाला है, तो वो चीज़ें सही नहीं दिखती हैं। तो इसी तरीके से जब आप इनकी philosophy पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारा क्रिटिसिज्म भी मिलेगा प्लेटो का। जब प्लेटो की डेथ होती है 347 BC के अंदर, तो इनको लगा था कि भैया सबसे अच्छा स्टूडेंट हूँ, मुझे ही सारा अपना कारोबार थमा के चले जाएंगे। लेकिन प्लेटो ने क्या किया, अपने नेफ्यू को दे दिया था अपना एकेडमी। तो इससे भी इनकी जो होप्स थी वो काफ़ी ज़्यादा बिलाइड हुई। फिर उसके बाद क्या होता है कि इन्होंने एक स्कूल खोला जिसका नाम था लाइसियम। वो 12 साल तक इन्होंने चलाया। Then after वहाँ पे वो पूरा लेक्चर दिया इन्होंने and he last breathed in 322 BC। तो ये था इनकी लाइफ के बारे में, which is from 385 BC to 322 BC. Alright, so now let's talk about his philosophy. तो इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स के नाम है metaphysics, physics, rhetoric, poetic, politics etcetera. तो aristotle की बात करें तो ये प्लेटोनिक व्यू को बिल्कुल रिफ्यूज करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये प्लेटो की तरह आइडियल वर्ल्ड की बात नहीं करते, बल्कि he talks about the transcendental world कि भैया रियल वर्ल्ड में क्या होने वाला है। जो आइडिया है that is built with different elements in the temporal world, मतलब कि अर्थली ऑब्जेक्ट्स की बात करते हैं कि हम इंसान हैं, हम क्या कर सकते हैं। ऐसा दिमाग में नहीं सोचना है कि हाँ सबसे आइडल राजा हमने चुनना है, सारी प्रजा अच्छी हो जाएगी। आप प्रैक्टिकली क्या सोल्यूशन प्रेजेंट कर सकते हैं वो बात करेंगे aristotle. Aristotle अपना ओपिनियन देते हैं कि जो नॉलेज है ना वो प्रोडक्टिव हो सकता है अगर वो प्रैक्टिकल हो और थियोरेटिकल हो। मतलब कि आपका जो नॉलेज है वो ऐसा होना चाहिए कि आप प्रैक्टिकली उसको इम्प्लीमेंट कर सकें। फॉर एग्जाम्पल कि अगर कोई करप्शन का प्रॉब्लम है तो आपको पता होना चाहिए कि प्रैक्टिकल तौर पे आप क्या कर सकते हैं ताकि लोग करप्शन ना करें। अब ये बोल देना कि सबकी सोल अच्छी होती है, अगर इंसान सोल में झांकेगा तो ये हो जाएगा, अब ये सोल का कॉन्सेप्ट सबकी समझ में नहीं आएगा।
So this kind of things are told by this Aristotle. और ये क्रिटिसाइज करते हैं प्लेटो की थियोरी ऑफ फॉर्म्स को। वो बोलते हैं कि जो प्रॉपर्टीज हैं, फॉर्म्स हैं, वो बाहर नहीं होती बल्कि हमारे रिलेशन में होती है। ऐसा नहीं होता कि हर चीज़ सोल में है, कुछ वर्ल्डली चीज़ें भी हमें देखनी पड़ती हैं। अनलाइक प्लेटो जो कि रेडिकल रिफॉर्म्स करते थे, कुछ भी बोल देते थे कि भैया कम्युनिज्म ऑफ वाइफ होना चाहिए, कम्युनिज्म ऑफ प्रॉपर्टी होना चाहिए, फैमिली स्ट्रक्चर सब बर्बाद है, ये सारी चीज़ें aristotle नहीं बोलते हैं। वो बहुत ही कॉन्जर्वेटिव हैं और थोड़ा सा ट्रेडिशंस और इंस्टीट्यूशंस को ध्यान में रख के वो अपनी बातों को रखते हैं। जो प्लेटो का आइडियल स्टेट था ना, उसमें बहुत ज़्यादा एम्फेसिस करा गया था यूनिटी के ऊपर कि यूनिटी होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे हार्मनी की बात नहीं की गई थी। रही बात फैमिली की, तो वो मैंने आपको पहले भी बताया, वीडियो में भी बताया था प्लेटो वाली में, कि फैमिली को तो ये बिल्कुल ही बर्बाद मानते हैं कि भैया फैमिली नहीं होना चाहिए। अगर जो फिलोसफर किंग है उसकी फैमिली नहीं होगी तो वो सबको अपनी फैमिली के तरीके से देखेगा। लेकिन aristotle बोलता है कि it is better to be cared for by your own father than ignored by many fathers, कि एक बच्चे को पेरेंटल केयर की जरूरत होती है। ये जो तुम बोल रहे हो कि स्टेट सारे बच्चों का ख्याल रखेगा और उनको अपने अकॉर्डिंग मोल्ड करेगा, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें नहीं है। वो बच्चा है, वो कोई रोबोट नहीं है कि आप उसमें जो भी इंफॉर्मेशन फीड करेंगे वही उस तरीके से वो रिएक्ट करेगा। फैमिली एज ए इंस्टीट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है aristotle के लिए। प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग ये बोलते हैं कि भाई इंसान के पास ये ना प्राइवेट प्रॉपर्टी होना चाहिए। एक तो उससे मोटिवेशन आता है, दूसरा जब आपके पास होगा कुछ तभी तो आप दान कर पाएंगे, और अगर आप दान करेंगे तो फिर आपको अच्छा लगेगा, तो फिर आपकी आत्मा को बहुत खुशी होगी। तो common ownership is no ownership, he argues that those who work hard and expect better rewards, कि भैया जो ज्यादा वर्क करेगा उसको ज्यादा जो रिवॉर्ड है वो मिलना चाहिए। अब ऐसे तो कोई लोग काम ही नहीं करेंगे, कुछ बोलेंगे कि ऐसे ही तो मिल रहा है। जैसे कि हम बात करते हैं यूनिवर्सल पेमेंट की, किस तरीके से कि आपको हमेशा एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी मिलेगा, आप कुछ भी करिए, तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इंसान जितना काम करता है, जितनी मेहनत करता है, उसके अकॉर्डिंग उसे रिवॉर्ड मिलना चाहिए। Then is the permanent rule of philosopher ruler. तो ये बोलते हैं कि देखो फिलोसफर रूलर, ये जो तुम बात कर रहे हो वो उसके आइडियाज ज़्यादा हैं, लेकिन वो किस तरीके से उनको इम्प्लीमेंट कर पाएगा उसकी कोई गारंटी नहीं है। और प्लेटो के अकॉर्डिंग जो एक स्टेट है वो आइडियल होना चाहिए, लेकिन aristotle पॉलिटी की बात करते हैं। तो ये मैंने पूरा समराइज कर दिया है इनकी थियरी को, लेकिन स्टिल हम एक एक पार्ट को बहुत ही डिटेल में अब पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आता है इनका मेथोडोलॉजी, कि किस तरीके से वो अपनी philosophy को डिराइव करते थे, कैसे वो उन कंक्लूजन पे पहुंचे जो कि उनकी philosophy बनी बाद में। तो इनके मेथड्स को हम बोल सकते हैं साइंटिफिक हैं, हिस्टोरिकल हैं, कंपैरेटिव हैं, इंडक्टिव और ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है। ठीक है, तो इस तरीके से इनकी पूरी थियोरी आई है। फिर इनकी थियोरी आती है ऑफ आइडियाज एंड फॉर्म्स, कि किस तरीके से एक चीज का टेलोलॉजिकल वाली चीज बताई इन्होंने यहाँ पे, सबसे पहले टर्म है ये टियोलॉजी। टियोलॉजी क्या होता है? टियोलॉजी का मतलब है कि हर एक चीज के पीछे एक कोज है, कुछ एक गोल है आपका अल्टीमेट, आप उसकी तरफ काम करते हैं सारा कि भाई एक लास्ट में गोल है आपका। फॉर एग्जाम्पल, आपने अपनी लाइफ में एक गोल बनाया है कि मुझे XYZ कुछ भी एक ऑक्यूपेशन करना है, मुझे बिजनेस करना है, मुझे डॉक्टर बनना है, what ever you want, मुझे सिंगर बनना है। तो आप उस प्री डिफाइंड गोल की तरफ काम करते हैं दिन पर दिन, तब आप उसे अचीव कर पाते हैं, तो उसे टियोलॉजी बोलते हैं। तो हर एक ऑब्जेक्ट के पास दो स्टेजेस होती हैं, एक होती है stage of potentiality and the second is the stage of final fulfilment of the potentiality. Stage of potentiality का मतलब है कि आप अपने पोटेंशियल को रियलाइज कर रहे हैं कि हाँ मेरा इंटरेस्ट है कि शायद मैं एक अच्छी सिंगर बन सकती हूँ, मेरी आवाज़ अच्छी है, आप इस बात को रियलाइज करेंगे एक टाइम पे। फिर उसके बाद जब आप उस चीज़ को अचीव कर लेंगे, आप मेहनत करेंगे, बहुत सारा हार्डवर्क करेंगे, फिर आपकी आएगी second stage, that is the stage of final fulfilment of the potentiality. तो इसी तरीके से टियोलॉजी में भी होता है। जब वो बात करते हैं तो यहाँ पे वो पूरी थियोरी को एक्सप्लेन करते हैं एग्जाम्पल के साथ कि हर एक जो थियोरी होती है ना उसके बहुत सारे कोजेज होते हैं। सबसे पहला होता है मटेरियल कोज, फिर एफिशिएंट कोज, फिर फॉर्मल कोज और फिर होता है फाइनल कोज कि वो सारी चीज़ हो किस लिए रही थी, ये सारा जो प्रोसेस था उसका रीजन क्या था। तो यहाँ पे ये एग्जाम्पल लेते हैं एक बीज का। तो जो एक सीड होता है वो डेवलप होता है एक प्लांट के अंदर। तो जो उसका केमिकल मेकअप है ना उस सीड का, कि किस तरीके से उसके अंदर के कंपोनेंट्स हैं, वो उसका मटेरियल कोज है कि इस वजह से उसकी डेवलपमेंट फिर होने वाली है। जिस तरीके से कि इंसान के अंदर होता है उसकी सोल में इम्प्रिंट, वो आपका थोड़ा नेचुरली होता है कि किसी का इंटरेस्ट है पेंटिंग के लिए तो वो सीखता थोड़ी है उस चीज़ को, वो तो उसको बाद में थोड़ा सा और हार्डवर्क से अच्छा बनाता है, लेकिन इनिशियली तो उसका इंटरेस्ट था ना, तभी तो उसने उस चीज़ के ऊपर काम करा। Then the second thing is watering and fertilizer at a regular interval is its efficient cause, कि आपने उसको पानी दिया और फर्टिलाइजर डाला, इस वजह से जो उसका टैलेंट था वो एफिशिएंट बन पाया। तो जब आप हार्ड वर्क करते हैं, आप एक्स्ट्रा क्लासेस लेते हैं उन चीज़ों की, फिर आपका जो टैलेंट है वो शार्प होने लग जाता है। Then is its formal cause is the relation between growing seeds different part. तो जब जो डिफरेंट पार्ट्स हैं सीड्स के वो ग्रो करते हैं, उसे हम बोलेंगे हमारा third phase. Then is final cause, जब वो सीड एक प्लांट बना था। तो अल्टीमेट तो गोल यही था ना कि एक बीज से एक प्लांट बनना है। तो ये जो सारी प्रोसेस हुई वो एक फाइनल गोल के लिए हुई, जो कि था एक पेड़ बनना। तो यही है पूरा प्रोसेस ऑफ टियोलॉजी। फिर बात करते हैं कि हमारे aristotle जी क्या विचार रखते हैं वर्च्यू और मोरल एक्शन के बारे में। वर्च्यू का मतलब होता है आइडिया ऑफ गुडनेस। तो मॉरल एक्शंस और आइडिया ऑफ गुडनेस के बारे में इनके क्या विचार हैं? तो इनकी बुक एथिक्स में aristotle कोशिश करते हैं कि वो बता सके मॉरल एनालिसिस के बारे में एक इंसान की। तो इनका जो प्राइमरी प्रेमाइस है that is moral philosophy, कि आप एक जो चीज़ करते हैं फाइनल गुड के लिए, क्या वो मोरल है या नहीं है, वो आपको एनालाइज करना पड़ता है। Likewise in the moral life the final goal और telos is happy life और यूडेमोनिया। तो जो ग्रीक वर्ल्ड था वहाँ पे जो हैप्पीनेस है उसको यूडेमोनिया बोलते हैं, तो उसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये बोलते हैं कि एक जो मोरल लाइफ है ना, उसका अल्टीमेट टारगेट है कि आपको खुशी मिले। आपकी ज़िंदगी का एक अल्टीमेट गोल होता है कि आपको खुशी मिलनी चाहिए। कोई इंसान करप्शन क्यों करता है? क्योंकि उसको उसमें खुशी मिल रही है। अगर आप उसको समझाएंगे कि भाई जो ये खुशी तुम्हें मिल रही है ये अल्टीमेट खुशी नहीं है, तो वो करप्शन नहीं करेगा। जो ये जो संत महात्मा होते हैं, they people just leave everything behind, वो सारी चीज़ें छोड़ देते हैं बुद्धा की तरह, उन्होंने सबको छोड़ दिया था। तो उनको रियलाइज हो जाता है कि ये सारी चीज़ें हैं ना जो इनसे मुझे खुशी नहीं मिलने वाली, बल्कि जो अल्टीमेट विजडम है, जो अल्टीमेट हैप्पीनेस है, वो कुछ और है। तो वही बात बताते हैं Aristotle. Aristotle points out that man alone abstracted from society can not secure happiness for himself. कि एक जो इंसान है वो एब्स्ट्रैक्टेड नहीं रह सकता सोसाइटी से, उसको दूसरे लोगों का साथ चाहिए, क्योंकि इंसान एक सोशल एनिमल है, तो इसलिए उसे इस तरीके से काम करना चाहिए कि वो मोरल रहे, ताकि उसकी चीज़ों से किसी और को भी कुछ हार्म ना हो, तभी वो एक सोसाइटी अच्छे से फंक्शन कर पाएगी। Aristotle बताते हैं कि तीन डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं जिसके बेसिस पे आप एक मोरल रैशनल इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज कर सकते हैं। सबसे पहला है, for us to be able to say that someone has acted morally, there must be some intention to bring about good for others. कि सबसे पहले जब हमें एनालाइज करना है कि किसी ने कुछ अच्छा किया या नहीं किया, कोई मोरल है या नहीं है, तो आपको ये क्राइटेरिया रखना चाहिए कि क्या इससे किसी और का भला हो रहा है या नहीं हो रहा है। Second is, to be moral, an individual must not only have the strength of will but the faculty of right judgment. कि आपके पास ठीक विचार करने का, ठीक जजमेंट लेने का एक वो रीजन होना चाहिए, थोड़ा बुद्धि भी डेवलप होनी चाहिए तुम्हारी, ऐसे ही आप कुछ नहीं कर सकते हैं। एंड the third is कि जब आप ये अच्छा काम बार बार करते रहेंगे तो आपका करेक्टर बिल्ड हो जाएगा और वो आपकी आदत बन जाएगी। फिर आपका वो रिफ्लेक्स एक्शन होगा कि आप कभी गलत कर ही नहीं पाएंगे, सबसे पहला एक्शन ही आपका सही होगा। So this are all the three stages जिस तरीके से आप मोरल बेस्ड या फिर रैशनल इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज कर सकते हैं, रैशनल डिसीजंस ले सकते हैं। प्लेटो फिर बोलते हैं कि एक जो आदमी है ना वो पॉलिटिकल एनिमल है। जब वो एक पॉलिटिकल कम्युनिटी में रहता है तभी वो रियलाइज कर पाता है कि उसका ट्रू नेचर क्या है और तभी वो एक मोरल बीइंग बन पाएगा। Aristotle बोलते हैं कि जो लॉज है, गुड एजुकेशन है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके डेवलपमेंट के लिए और आपके इंडिविजुअल सेल्फ के लिए भी, ताकि आप अचीव कर सके अपना गोल ऑफ गुड लाइफ।
Next is theory of state, कि स्टेट के बारे में इन्होंने क्या बोला। तो aristotle देखते हैं कि जो स्टेट है ना वो एक ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन नहीं है बल्कि हाईएस्ट ह्यूमन एसोसिएशन है, जहां पे सभी लोग एक हार्मनी में रहेंगे और एक सिंक्रोनस वे में फंक्शन करेंगे। He treats the state as a form or nature, in other words the final fulfilment of certain inherent human potentialities. तो इनके अकॉर्डिंग जो स्टेट है ना उसमें रह के ही आप अपनी जो ह्यूमन कैपेबिलिटीज हैं, अपना जो पोटेंशियल्स हैं, उनको रियलाइज कर पाते हैं। अगर आप अकेले रहेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके अंदर क्या एक नेचर है, आपका क्या टैलेंट है, क्या पोटेंशियल है, कुछ नहीं। आप सिर्फ एक स्टेट में रह के इन सारी चीज़ों को अच्छे से असर्ट कर पाएंगे। Every association aims at some good and the state as the highest association aims at the highest good. कि हर एक एसोसिएशन का एम होता है कि वो सबसे अच्छा कुछ प्रेजेंट करे, और स्टेट तो हाईएस्ट एसोसिएशन है तो इसलिए उसका तो एम है कि वो हाईएस्ट स्टेट ऑफ गुडनेस को प्रोड्यूस करे, जो कि फंडामेंटल है और आपके ह्यूमन रिलेशंस को भी अच्छा बनाती है। तो यहाँ पे ये दो रिलेशंस की बात करता है। सबसे पहला रिलेशन है एक आदमी का और औरत का, that is a relation between men and women, वो होता है रिप्रोडक्शन के लिए। Then is second between the master and slave, वो होता है इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के लिए, कि स्लेव सारा काम कर सके और मास्टर के इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो सके। तो ये जो दोनों रिलेशंस हैं फिर मिल के बनाते हैं फैमिली, और जब बहुत सारी फैमिली इकट्ठी हो जाती है वो बनाती है एक विलेज, और बहुत सारे विलेज बनकर बनाते हैं स्टेट। इसलिए जो इंडिविजुअल है उसका मोरल डेवलपमेंट होना, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट होना एक स्टेट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर aristotle बताते हैं तीन कंडीशंस जिससे उनकी थियोरी ऑफ स्टेट बनी है। सबसे पहला है कि जो स्टेट है ना वो बड़ा ही नेचुरल इंस्टीट्यूशन है, कि उसमें तुमने नहीं बनाया, वो मैन मेड नहीं है, वो नेचर में है, इन नेचर that is. तो aristotle का जो टियोलॉजिकल philosophy है वो रिप्रेजेंट करता है कि जो final development in the form वो एक ट्रू एसेंस है डेवलपमेंट का, कि जब आप स्टेट में होते हैं तो ही अपना फाइनल पोटेंशियल रियलाइज कर पाते हैं। Then the second thing is man is by nature a political animal, कि जब आप एक पूरे स्टेट की निगरानी में रहेंगे तब आप रीजेंट एक्शन कर पाएंगे। Third is Aristotle theory of origin of state. तो जिस तरीके से उन्होंने बताया कि पहले फैमिली आई, फिर विलेज, फिर स्टेट, तो इनके अकॉर्डिंग इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक स्टेट से नहीं, स्टेट सुप्रीम है, क्योंकि आप अपने पोटेंशियल को रियलाइज ही स्टेट में कर पा रहे हैं, तो एक इंडिविजुअल कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है। This is according to Aristotle. तो यहाँ पे ये बोलते हैं कि जो होल होता है ना, मतलब जो पूरा होता है वो हमेशा एक छोटे से पार्ट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे ये एग्जाम्पल लेते हैं हाथ का, कि आपका शरीर है, वो आपका पूरा शरीर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके हाथ से, क्योंकि आपका हाथ अकेला थोड़ी फंक्शन कर सकता है। अब आपके हाथ को काट के साइड में रख दे तो वो क्या कर लेगा, लेकिन आपकी बॉडी आपके हाथ के बिना भी फंक्शन कर सकती है। तो इन एग्जाम्पल से ये पूरा अपना थियरी ऑफ स्टेट को समझाते हैं। फिर नेक्स्ट चीज़ है कि कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में क्या बोलते हैं aristotle. तो प्लेटो की तरह इनका भी यही मानना है कि जो लॉ है ना वो नेसेसरी है मोरल और सिविलाइज्ड लाइफ के लिए, कि अगर आपको एक अपना मोरल डेवलपमेंट करना है, सिविलाइज्ड लाइफ बनाती है, तो लॉ तो लेके ही आना पड़ेगा, चाहे फिर वो अनरिटन हो या फिर रिटन हो, क्योंकि वो पूरा विजडम है आपके पूरे जनरेशन्स का, पास्ट जनरेशन्स का। कॉन्स्टिट्यूशन इनके अकॉर्डिंग कोई बेसिक लॉ नहीं है कि जो आपकी गवर्नमेंट को डिसाइड करेगा, पावर को डिसाइड करेगा, बल्कि ये काफ़ी डिफरेंट है, ये आपके वे ऑफ लाइफ को रिफ्लेक्ट करता है। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके दो एस्पेक्ट होते हैं, एक होता है ethical and the second is institutional. Ethical में आप बात करते हैं कि कैसे आपकी सोसाइटी फंक्शन करेगी, कम्युनिटी का क्या गोल रहेगा, और दूसरा आता है इंस्टीट्यूशनल कि भैया पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन कैसे होंगे, पावर कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, कौन कैसे कब राज करेगा। तो वो सारी चीज़ें कवर होती हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। फिर प्लेटो बात करते हैं 6 टाइप ऑफ गवर्नमेंट की, कि गवर्नमेंट 6 टाइप की होती है। 3 तो है अपनी ओरिजिनल और रियल फॉर्म में, और 3 है फिर उनकी परवर्टेड फॉर्म्स। परवर्टेड फॉर्म्स मतलब डिस्टॉर्टेड फॉर्म्स या फिर उनकी खराब फॉर्म्स। सबसे पहली है मोनार्की। मोनार्की का मतलब है कि जहाँ पे रूलिंग पावर लाई करे एक आदमी के पास और वो बड़ा ही कमिटेड हो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए। ये पूरा aristotle के अकॉर्डिंग है, this are not the general definitions. तो aristotle ने जो अपनी थियरी में बताई है वो डेफिनेशंस हम यहाँ पे डील कर रहे हैं। फिर जो मोनार्की है उसका परवर्टेड फॉर्म है टायरनी। टायरनी का मतलब होता है कि जब एक इंसान के पास पावर हो और वो उसको सेल्फ इंटरेस्ट में यूज करे, कि अपने फायदे के लिए वो पब्लिक ऑफिस को यूज कर रहा है। फिर आती है एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी का मतलब है कि कुछ चंद लोगों के पास पावर है लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट में काम कर रहे हैं। और इसका परवर्टेड फॉर्म है, मतलब किसका खराब फॉर्म है ओलिगार्की। यहाँ पे लोग क्या करते हैं, कुछ कम लोगों के पास पावर है लेकिन अपने सेल्फ इंटरेस्ट में वो इसको यूज कर रहे हैं। फिर सबसे अच्छी फॉर्म इनके अकॉर्डिंग है पॉलिटी, जहां पे when many people rule, जब काफी सारे लोग रूल करते हैं और जनरल इंटरेस्ट में रूल कर रहे हैं। इसकी परवर्टेड फॉर्म है डेमोक्रेसी, जहां पे मास का रूल है। मतलब इनके अकॉर्डिंग क्या है कि मास पढ़े लिखे नहीं है, उनके पास दिमाग नहीं है, बेवकूफ लोग हैं वो, और हमें उनका रूल नहीं रखना चाहिए। तो इसलिए इंटेलिजेंट लोग रूल करें ताकि वो रैशनल डिसीजंस ले सकें।
एंड इनके according polity is the best. तो हमारे aristotle बात नहीं करते आइडियल स्टेट के बारे में, ये बात करते हैं प्रैक्टिकेबल स्टेट के बारे में कि भैया प्रैक्टिकल क्या है। आइडियाज में तो सब चीज़ें अच्छी लगती हैं, अब ऐसे तो मैं भी पायलट बन जाऊं कल को, बट प्रैक्टिकल क्या है कि मुझे उसका नॉलेज होना चाहिए, I have to study hard. तो इस तरीके से आपको काम करना चाहिए ताकि वो प्रैक्टिकल अप्रोच में आपका तब्दील हो सके। तो आइडियल स्टेट्स के अकॉर्डिंग ये मोनार्की को अच्छा मानते हैं एरिस्टोक्रेसी से। फिर आपने देखा कि ये डेमोक्रेसी को तो सबसे बेकार मानते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी। तो बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इनके अकॉर्डिंग वो है जो कि प्रैक्टिकेबल है, जिसको हम लागू कर सकते हैं, और ये बहुत ही अलग है आइडल स्टेट ऑफ प्लेटो से। तो अब हम बात करते हैं कि ये पॉलिटी को इतना अच्छा क्यों मान रहे हैं, क्या है पॉलिटी के अंदर। तो पॉलिटी में जो मिडिल क्लास लोग हैं ना, वो रूल करेंगे, ना तो वो ज़्यादा अमीर है ना ज़्यादा गरीब है। मतलब कि उन्होंने पैसा भी देख रखा है, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही पैसा नहीं देखा, क्योंकि जिस इंसान ने बिल्कुल ही पैसा नहीं देखा तो फिर वो पैसे की तरफ भागेगा। तो ये लोग ऐसे हैं कि पावर भी देख रखी है, पैसा भी देख रखा है, ना ज़्यादा अमीर ना ज़्यादा गरीब। तो इनका क्या नेचर है? अकॉर्डिंग टू aristotle ये लोग क्राइम नहीं करेंगे, वायलेंस नहीं करेंगे पुअर के जैसे। तो जो रिच फैमिलीज हैं उनसे भी इनको कोई ये नहीं होगा कि भैया इनसे हमने पावर छीन लेनी है ये सब। तो इनका सारी चीज़ बहुत ही क्लियर है कि हमें कैसे रूल करना है। जो मिडिल क्लास है वो बेस्ट सूटेड है रूल करने के लिए, ताकि स्टेबिलिटी, पीस और डिसिप्लिन बना रहे। क्योंकि अगर ये रिच को पोजेस करते हुए देखेंगे प्रॉपर्टी को, तो पुअर को तो बहुत ही जलन फील होगी उसको देख के। लेकिन ये जो हमारे मिडिल क्लास लोग हैं इनके पास तो है इतना सा कि गुजारा हो सके, तो इनको कुछ ज़्यादा जलन की फीलिंग नहीं आएगी और स्टेट अच्छे से रूल कर पाएगा। फिर एक और चीज़ आती है कि ये जो पुअर लोग होते हैं इनको सिर्फ दबना आता है, मतलब इनको सिर्फ ये पता होता है कि जी हजूरी कैसे की जाए, किसी और की बात कैसे मानी जाए, इनको रूल करना नहीं आता। लेकिन जो मिडिल क्लास है इनको दूसरे के रूल में रहना भी आता है और खुद भी रूल करना आता है। इसलिए जो सारा एक आइडल स्टेट है इनके अकॉर्डिंग, जो प्रैक्टिकेबल स्टेट है उसमें मिडिल क्लास रूलर ही अच्छे से रूल कर पाएगा। और हिस्ट्री में काफ़ी सारे एविडेंसेस भी हैं, जैसे कि सोलन, फिर ये है लाइसर्गस और कैरेंडिस, तो ये सारे लोगों ने भी रूल किया है and they have been the famous law makers. फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है कि आइडल स्टेट का नेचर और कंपोजिशन क्या होना चाहिए। तो aristotle के अकॉर्डिंग जो काफ़ी सारे एक्सपीरियंसेस हैं उनको मिला के आपको ये सारी चीज़ें समझनी होंगी। एंड he wants that कि जो आइडल स्टेट है या फिर जो हैप्पी स्टेट है, आप उसको इनएक्टिविटी से नहीं लेके आ सकते। आपको बहुत ज़्यादा गुड वर्क करना पड़ेगा, अच्छे से काम करना पड़ेगा अपने स्टेट के लिए, तभी आपका स्टेट एक आइडल स्टेट बन सकता है। आपके पास क्या होना चाहिए? एक तो करेज होनी चाहिए, इंटेलिजेंस होनी चाहिए, क्योंकि जब आपके पास करेज होगी तभी आप फिर कुछ कर सकते हैं।
फ्रेंडशिप, कंपेनियनशिप, ऐसी ऐसी क्वालिटीज आपके पास होनी चाहिए। और जो ये आपकी फ्रेंडशिप होने वाली है ये सेल्फलेसनेस के ऊपर बेस्ड होनी चाहिए। आपका कोई मोटिव नहीं होना चाहिए कि हाँ मैं इसको ही दोस्त बनाऊंगा, इसका ऐसा नेचर है नॉल। वो सिर्फ प्योर सोल का कॉन्सेप्ट होना चाहिए। Aristotle के अकॉर्डिंग सोसाइटी के अंदर 6 क्लासेस हैं। सबसे पहले हैं हस्बैंडमैन, मतलब कि जो प्रोड्यूस करते हैं farmers, artisans, warriors, businessman, priest, counsellors and जजेस। तो इनके अकॉर्डिंग जिन लोगों के पास सबसे हाईएस्ट मोरल वर्चू है वो कैपेबल है फंक्शन ऑफ स्टेट को फुलफिल करने में। तो यहाँ पे ये आर्टिशियंस और बिजनेसमैन को एलिमिनेट कर देते हैं कि भैया इनका तो मेन मोटिव ही पैसा कमाना होता है, मनी पावर इनका मेन मोटिव है, इसलिए इनको हम एलिमिनेट कर सकते हैं हाईएस्ट मोरल वर्च्यूज में से। फिर दूसरी बात आती है कि फार्मर्स को क्यों नहीं रखते हैं वो as a citizen in his ideal state, क्योंकि ये लोग अपनी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज में ही लगे रहते हैं, तो इनके पास इतना टाइम ही नहीं है कि ये अपनी मोरल वर्च्यूज को डेवलप कर सकें, और जिसके भी मोरल वर्च्यूज डेवलप नहीं होंगी वो इनके आइडल स्टेट का पार्ट नहीं होगा। फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है कि घर परिवार के बारे में क्या बोलते हैं हमारे Aristotle. तो सिटीजन, विमेन, चिल्ड्रन, प्रॉपर्टी, इन सारी चीज़ों को ये कंसिडर करते हैं और इनके अकॉर्डिंग एक इंसान के सिविक वर्च्यूज होते हैं और मॉरल वर्च्यूज होते हैं। तो इंसान का जो प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इनका मानना ये है कि जो मेल फीमेल का रिलेशन है वो काफ़ी बायोलॉजिकल है एंड जो चिल्ड्रन है उनका बॉन्ड होना चाहिए उनके बीच में। जो वुमेन है वो इम्पॉर्टेंट है सोशल हैप्पीनेस के लिए, उनको एजुकेट करना चाहिए, ट्रेन करना चाहिए। और इनके अकॉर्डिंग अगर मेल मेंबर्स एक्टिव मेंबर्स हैं एक फैमिली के अंदर तो औरतें पैसिव मेंबर्स हैं। और ये काफ़ी ऐसा स्टेट और पॉलिटिक्स के लेंस से ये सारी चीज़ें बता रहे हैं कि मेल ज़्यादा एक्टिव रहेंगे in the field of state and politics. अब बात करें प्रॉपर्टी की, तो मैंने आपको पहले भी बताया कि इनका मानना ये है कि आपके पास प्राइवेट प्रॉपर्टी होनी चाहिए, क्योंकि पहली बात तो अगर आप अच्छे से काम कर रहे हैं, आप हार्ड वर्क कर रहे हैं, तो आप डिजर्व करते हैं कि आपके पास कुछ जो साइड चीज़ है, आपका जो रिवॉर्ड है आपको मिलना चाहिए। Then is कि अगर आपके पास कुछ होगा तभी तो आप दान कर पाएंगे, और दान करेंगे तो आपको अच्छा लगेगा, फिर आपकी जो अल्टीमेट स्टेट ऑफ हैप्पीनेस है आप उसको अचीव कर पाएंगे। Then is कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है उससे इंसान अच्छे से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ सकता है। फॉर एग्जाम्पल कि मेरा पर्टिकुलर एक बुक है, मैं अपनी बुक को लेके बहुत ज़्यादा ऐसा रहती हूँ कि no I don't want to give it to other people. ऐसा नहीं है कि मैं शेयर नहीं करना चाहती उस बुक को, क्योंकि वो मेरी बुक है तो सामने वाला उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा अच्छे से या नहीं लेगा, वो उसको इस तरीके से रखेगा या नहीं रखेगा वो मुझे नहीं पता, क्योंकि दूसरे की चीज़ को आप इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं, फिर आप उसके पेज वेज फोल्ड कर देते हैं, तो वो चीज़ें it's very disturbing for a reader at least, ठीक है। तो वो चीज़ें होती है क्योंकि वो आपकी खुद की बुक नहीं है तो फिर आप उसका टेक केयर नहीं करते। तो इसी तरीके से एक स्टेट में भी होता है, जब आपकी वो खुद की चीज़ नहीं होगी तो आप क्यों ही ध्यान रखेंगे।
अनटिल एंड अनलेस वो आपकी प्राइवेट प्रॉपर्टी हो। तो इन्होंने प्लेटो की थ्योरी ऑफ कम्युनिज्म को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिक किया है। इनके अकॉर्डिंग जो प्लेटो है वो एक यूनिटी एस्टेब्लिश करना चाहते थे एक्सट्रीम एक्सटेंट तक, और ये काफ़ी ज़्यादा बैड है एक सोसाइटी के लिए, क्योंकि आप प्लूरैलिटी को मिटा दे रहे हैं, आप जो एक डाइवर्सिटी है उसको मिटा दे रहे हैं, आपको सिर्फ एक होमोजेनियस नेचर चाहिए सोसाइटी का। सेकेंड is कि अगर आपके पास प्रॉपर्टी होती है, कलेक्टिव ऑनरशिप होता है, तो फिर आपके डिस्प्यूट्स भी बहुत ज़्यादा होंगे कि भैया ये है किसकी, तो तब तक आपको प्राइवेट ऑनरशिप नहीं मिलेगा किसी चीज़ का, आप उसके लिए रिस्पॉन्सिबल भी नहीं होंगे। फिर आता है कि जो आपका प्लेजर है वो आप उसको डिराइव नहीं कर सकते, आप चैरिटी नहीं कर सकते हैं, तो वो चीज़ हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। And the fifth is private property was no doubt very much required for comfortable life, कि आपको प्राइवेट प्रॉपर्टी चाहिए कंफर्टेबल लाइफ के लिए और आपको वो तभी मिल सकती है जब ये प्राइवेट ऑनरशिप वाला कॉन्सेप्ट होगा। तो इसलिए जो स्टेट है कम्युनिज्म वाला वो काफ़ी फ्लॉड है according to Aristotle. Then our next concept is of slavery. तो स्लेवरी को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किया जाता था ग्रीस के अंदर, और ये aristotle ये भी बोलते हैं कि भाई अच्छा सिस्टम है स्लेवरी का, कोई खराबी नहीं है इसके अंदर। सबसे पहला आर्ग्यूमेंट इनका ये है कि जो स्लेव है उनका काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन रहेगा इंटेलेक्चुअल और मोरल डेवलपमेंट ऑफ मास्टर में, क्योंकि अगर स्लेव सारा काम कर देगा तो मास्टर फ्री रहेगा, और इंसान अगर फ्री रहेगा तो वो नॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा ले पाएगा। सेकेंड is कि जो सिस्टम है स्लेवरी का वो होलसम है बहुत स्लेव्स के लिए भी, क्योंकि जो ये आदमी है स्लेव वो मॉरली और इंटेलेक्चुअली क्या है, इंफीरियर है, तो अगर वो किसी के काम आ रहा है तो सबसे ज़्यादा बेटर है वो चीज़, और कोई इंसान उसका ख्याल भी रख रहा है, क्योंकि as tame animal are always better off when they are under the control of man. Tame animal का मतलब है वाइल्ड एनिमल, कि वाइल्ड एनिमल हमेशा तभी सही रहते हैं जब वो किसी के कंट्रोल के अंडर हों। तो वो सारी चीज़ इन्होंने बताई है स्लेवरी के रिगार्डिंग। थर्ड ये पॉइंट देते हैं कि बड़ा नेचुरल सिस्टम है यार, ऐसा नहीं है कि हर एक इंसान पैदा हुआ है रूल करने के लिए, किसी के ऊपर रूल भी किया जाएगा, कोई रूल भी करेगा, हर एक इंसान का इतना मोरल इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट नहीं हुआ है अभी, तो इसलिए ऐसा कोई मॉरल नहीं है ये चीज़ कि कोई रूल करे और कोई उसके अंडर अपना ये जो सारा लाइफ है उसको न्यौछावर कर दे। बात की जाए सिटीजनशिप की, तो सिटीजन ये सिर्फ उन लोगों को मानते हैं जो कि स्टेट की फंक्शनरी में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रोल प्ले करे। ऐसा नहीं कि आप एक जगह पैदा हो गए तो आप वहाँ के सिटीजन बन गए। फॉर एग्जाम्पल इन इंडिया कि हमारा सिटीजनशिप जो एक्ट है 1955 के अकॉर्डिंग, उसमें क्या होता है कि आप जहाँ पर पैदा हुए हैं आप वहीं के सिटीजन बन गए।
एटलीस्ट तब जो कॉन्स्टिट्यूशन बना था उसके according there are several amendments and all, तो हम उस टेक्निकलिटी में नहीं जाएंगे। तो थोड़ा सा रो फॉर्म में अगर हम देखें तो इंडिया का ये कॉन्सेप्ट है। लेकिन यहाँ पे ये बोल रहा है कि वो आदमी जो जुडिशरी में और डेलिबरेटिव फंक्शंस में ऑफ पब्लिक असेंबली जो फंक्शन पार्टिसिपेट करेगा, उसके फंक्शनरीज में रोल लेगा, उसको ही हम प्रॉपर सिटीजन मानेंगे। फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है हमारा जस्टिस का। तो जस्टिस को ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मानते हैं अपने स्टेट के लिए कि इंसान तभी अच्छे से ग्रो कर पाएगा जब जस्टिस का कॉन्सेप्ट होगा। जस्टिस इनके अकॉर्डिंग दो टाइप का है, डिस्ट्रीब्यूटिव और करेक्टिव। डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब है कि जिसकी जितनी मेरिट है उसके अकॉर्डिंग उसको जस्टिस मिलेगा, और करेक्टिव का मतलब है कि सबको बराबर समझा जाएगा। तो इस डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस के कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि जो सारे ऑफिसेज हैं, वेल्थ है, रिवॉर्ड है, ड्यूज है, उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है डिफरेंट सोशल क्लासेस के according, based on their merits की क्या उनकी मेरिट है, क्या उनका स्पिरिट है फॉर the constitution, तो उसके अकॉर्डिंग ये सारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो होता है। ऐसा नहीं है कि सबको बराबर मिलेगा, जिसका जितना मेरिट है उसके अकॉर्डिंग आपको आपका जो भी जस्टिस है वो डिलीवर किया जाएगा। फिर लास्ट कॉन्सेप्ट हमारा आता है रिवोल्यूशन का। तो अकॉर्डिंग टू Aristotle रिवोल्यूशन क्या है? रिवोल्यूशन का मतलब है जब आपके रूलर्स चेंज हो जाएं, पॉलिटी का आपका नेचर चेंज हो जाए, या फिर पैलेस के अंदर रिवोल्यूशन हो जाए, या फिर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ जाए, पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए, या फिर कुछ वायलेंस, डिस्ट्रक्टिव, ब्लड शेड ये सब हो और उसके बाद कुछ चेंज हो, तो उसे हम रेवोल्यूशन बोलेंगे। तो ये था पूरा definition of revolution by Aristotle. I hope आपको उनका पूरा philosophy समझ आया होगा। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी जो भी है उसे आप पूछ सकते हैं। I will meet you the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy, और अपना फीडबैक देना ना भूलें। This takes a lot of time, energy and everything. Like I am creating content for you people, तो आप अपना 1-2 मिनट तो निकाल ही सकते हैं फॉर गिविंग your feedbacks. तो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर देके जाएं and also subscribe the channel and share this video with your friends.